तो यह हमारा प्रैक्टिस सेशन है हिस्ट्री के फर्स लेक्शर पे अगर इसके पहले आपने इंट्रोडक्शन ओफ इस्ट्री का लेक्शर नहीं देखा है तो प्लीज जाहिए और आपको वहां पे हमारे यूट्यूब चैनल पे ये यूट्यूब चैनल है YouTube चैनल का नाम है QB Classes, QB Classes MPPAC, यल्लो कलर का ऐसा लोगो है यहां पे हमने प्लेलिस क्रियेट करके रख्य हुई है जिसमें History, Geography पहलेल पे चल रहा है, Geography के भी हमने Practice Session स्टार्ट कर दिया है और History की क्लासेस भी चालू है इस lecture से हम history का practice session स्टार्ट कर रहे हैं अगर आपको इस lecture से related कोई PDF चाहिए उसके लिए ये हमारा telegram channel है telegram channel के लिए telegram के search option पे जाहिए QB classes type करिए और again आपको same logo दिखाई देगा ये telegram channel है QB class MPPC यहां से आपको इस lecture से related PDF मिल जाएगी और कुछ questions मिल जाएंगे आपको quiz format में telegram channel का link यह है otherwise इस lecture के description पे भी आपको telegram channel का link मिल जाएगा तो चले शुरू करते हैं आज का हमारा section जो है वो history के first lecture पे है अगर आपने history का first lecture नहीं देखा है तो YouTube channel पे जाएए playlist में आपको history का पहला lecture दिख जाएगा वो देखिए और उसके बाद यह practice session फिर आप उसके बाद attempt कर सकते हैं तो history के lecture channel पे सबसे बहले हमने बात की थी इनकी इन महासा है कि है ना he is the father of history इनको history का जनक कहा जाता है तो पहला question तो यहीं से सुरू होता है कि सर history के father यानि की जनक कौन थे इनका नाम आप comment section पे लिख सकते हैं ठीक है और इसका answer आपको वापस टेलिग्राम चैनल पे तो मिली जाएगा चलिए कुछ questions मैंने यहाँ पे fill in the blanks और straight forward format में लिखा है कोई mcq pattern नहीं है क्यों क्योंकि मैं चाहता हूँ कि आपको कुछ basics questions याद हो जाएं क्योंकि आपको नाम याद करने पड़ेंगे उसमें से सबसे पहला है prehistoric period आपने अगर lecture देखा है तो आपको prehistoric period यानि प्राग एतिहासी काल के बारे में पता है तो pen उठाईए और अपनी copy में इसका time period आपको लिखके देना है इसका time period आपको लिखना है ये प्राग एतिहासी काल कितने वर्स से कितने वर्स के बीच में माना जाता है question number 2 ये है Indus Valley Civilization यानि सुद्धू गाटी सव्यता किस time period का हिस्ता है किस time period का हिस्ता है copy उठाईए और यहाँ पे आपको लिखना है ये prehistory है, proto history है ये historical time period है प्राग एतिहासी काल है, आदे एतिहासी काल है या फिर एतिहासी काल का हिस्ता है again अगर आपने वो लेक्षर देखा है तो मैंने वहाँ पे आपको सिंदुगाटी सभेता का दूसरा नाम बताया हुआ है आपको इस question में ये लिखना है कि सिंदुगाटी सभेता का दूसरा नाम क्या है ये तो बहुत आसान question है लेकिन अगर आपको नहीं आ रहा है तो आप वापस lecture देखिए वहाँ से आपको ये सब चीज़ें मिल जाएंगी चौधा question ये है stone is the part of which period of the time पासार काल किस समय काल का हिस्सा है ये आपको अपनी copy में लिखना है इसके answers मैं telegram channel पे डाल दूँगा और इसके अलावा भी अगर आपको कोई दिक्कत है तो मतलब ये है कि कही ना कही revision में कमी है अगर आपको इतने basic questions अभी नहीं बनना है तो मतलब आपके revision में कमी है तो वापस lecture देखिए ठीक है? हलाकि उनके जवाब इस question से भी आपको मिल जाएंगे यहाँ पे मैंने एक match the column दिया है match the column देने का कारण यह है कि काफी बच्चों को मैंने देखा है जब मैंने उनको test papers दिये अपने classes में तो मुझे यह सहौन में आए कि उनको match the column करने में कठिना ही होती है तो एक वार आप attempt जरूर करिएगा अगर आपको लगता है कि आपको आता है या समय है वो किस time period से match करता है यह आपको बताना है मतलब यह है कि सिंदुगाटी सावेता किस period से सम्बंदित है स्टोनेज किस period से सम्बंदित है 1857 के बाद का समयकाल किस period से सम्बंदित है और दिगवेदिक period किस period से सम्बंदित है वीडियो को pause करिए और यह question में एक वार atom करने की कोशिश करिए I hope आपने question को एक वार atom करने की कोशिश की होगी अगर नहीं किया है तो एक वार इसका answer देखते हैं See, Indus Valley Civilization, सिंदुगाटी सव्यता ये जो है, ये proto-historic period का time period का माना जाता है क्यों? क्योंकि proto-history वो time period है जब हमाईर पास लिखित साक्ष तो है, written evidence तो है लेकिन इनको हमने पढ़ा नहीं है, decipher नहीं किया है तो A का आप ऐसा match कर सकते हैं, second इसके बाद stonage की बात आती है stonage pre-historical time period है जब इनसान ने लिखना पढ़ना नहीं सीखा था period after 1857, मैं color change कर रहा हूँ period after 1857, ये जो period है, ये historical period का है so C का one, last में रिग्वैदिक period मिलता है रिग्वैदिक period ये व्यदिक period को लिखे historians में कई वार debate है, ये विबात का प्रश्न है लेकिन मैंने आपको बोला है कि आप रिग्वैदिक period को proto history का period मान सकते हैं, ऐसा क्यों है, ये हम आने वाले एक या दो lecture के बाद आपको इसमें हम बहुत detail में बाते करेंगे ठीक है, तो मैं repeat कर रहा हूँ, A is related to second D is also related to second, तो A is related to second D is also related to second, अब इसमें से अगर आपको एक भी options आता है, तो आप elimination method यूज़ कर सकते हैं, कैसे, A is equal to second है, तो ये तो नहीं होगा C option भी गलत हो गया, अब आपके पास बचा है B और D, तो answer इन दोनों में से कोई एक हो सकता है, ठीक है इसके बाद अगर हम stone age देखें, stone age सबसे पहले की घटना है इसका मतलब ये history ने सबसे पहले की घटना है, इसका मतलब ये pre-historical period का है प्रागयतियासिक कारण है, तो B का C, तो हमारा B answer जो है, वो correct हो जाता है ठीक है, अगर आपको ये चीज़े son में नहीं आ रही है, तो एक और वापस जाए प्लेलिस्ट पे जाईए, वहां history का पहला lecture दिखिए, उसमें basic introduction के बारे में बात किया गया है और अगर आपको ये questions यहां से son में आ गया है, तो इसके पहले की slide के जो questions हैं, ये आप सारे के सारे attempt कर सकते हैं ठीके, by the way मैं इनके answers आपको telegram channel पे डाल दूँगा, आप वहां जाए और यहां के answers आपको मिल जाएंगे, ठीके, practice के लिए वहां पे मैंने ये questions quiz form में भी डाल रखें, यहां पे एक अच्छी चीज़ मैंने डाली है, art of the writing with conclusion, इसका आप screenshot ले सकते हैं, और एक वार इसको इससे कुछ न कुछ आपको notes बनाने में, और writing कैसे करना है, notes कैसे बनाना है, effective manner में notes कैसे बनाने है, उसकी थोड़ी सी यहां पे कुछ tricks दी हुई है, जो आपको definitely आपकी preparation में कहीं न कहीं help करेगा, so I hope आपको यह lecture पसंद आया होगा, और अगर आज में आप कोई भी परिव कैसे थेश साचा यहां पी जड़र का ही हम भी खागे है, कर दो आपको कपी पास करने है, और आपकी साचावाहा हॉवाण Islam में आपकी से बनाने हैं हॉद में ज़र कॉद ay भी वहां इसjmé जूना है, द Vergleich साची कियाता है?